हेलो एवरीवन, बिहार बीपीएससी के द्वारा जो है ऑफिशियल लेटर जारी किया गया है अभी अभी, और इसमें जो है परीक्षा को लेकर के क्या कुछ निर्देश दिया गया है सारा कुछ इसमें मेंशन किया गया है। तो ये थोड़ा सा लंबा पीडीएफ है, इसको बहुत कम समय में जो है हम लोग देखेंगे। यहाँ पे चौबीस आठ दो हज़ार तेईस और पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस को जो एग्जाम होने वाला है उसके बारे में जो है यहाँ पे जो है इतना आपको जो है विवरण दिया गया है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं फटाफट से। यहाँ पे कहा जा रहा है आपको पहला नंबर पॉइंट है यहाँ पे आप देखिएगा, बैठने का जो व्यवस्था होगा आपको वो होगा, आपको एक बेंच पे दो अभ्यर्थी बैठेंगे और दूरी जो है कम से कम है तीन फीट का आवश्यक होना है। यहाँ पे देख लीजिए, और है यहाँ पे, और इस, इस क्रम में आपको बैठाया जाना है चौबीस बारह चौबीस छत्तीस अड़तालीस साठ के क्रम में आपको बैठाना है। आगे बढ़ते हैं तो ये तो जो है स्कूल वालों के लिए है, यानी कि जहाँ पे आपका सेंटर रहेगा तो उनके लिए वो था। अब यहाँ पे सेकंड नंबर पॉइंट में जो है आपके लिए इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे जो दिया गया है ध्यानपूर्वक आप सभी लोग देख लीजिए, सुन लीजिए, क्योंकि आगे चल कर के वहाँ पे आपको समस्या उत्पन्न हो जाएगा अगर ऐसा नहीं किए तो। तो यहाँ पे दिया गया है परीक्षा केंद्र में परीक्षा परीक्षार्थियों का जो है प्रवेश। इस परीक्षा में जो है समृद्ध सभी उम्मीदवार अपना ई एडमिट कार्ड यानी प्रवेश पत्र जो है परिशिष्ट ज जो है आयोग के वेबसाइट से जा कर के इतना या इतना पे जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। और वैसे ई एडमिट कार्ड परीक्षा में बैठने के लिए मान्य है, यानी कि जो पहले आप ई एडमिट कार्ड है या ई एडमिट कार्ड आप लिए हुए रहेंगे वो भी मान्य है, लेकिन यहाँ पे दो एडमिट कार्ड आपको ले जाना है। एक परीक्षार्थियों को प्रत्येक पाली में अतिरिक्त ई एडमिट कार्ड लेकर जो है उपस्थित होना है, जिसे जो है परीक्षा अवधि में वीक्षक को हस, जो है हस्ताक्षरित करते हुए समर्पित करना है, यानी कि एक एडमिट कार्ड जो है आपको वहाँ पे दे देना है। अगला है यहाँ थर्ड नंबर, किसी भी परीक्षार्थी को परीक्षा कक्ष में मोबाइल फ़ोन ये तो सारा कुछ लिखा ही रहता है, तो ये चीज़ नहीं ले जाना है, वर्णित है, नहीं तो आप के ऊपर जो है कार्रवाई की जाएगी। अब चौथे नंबर पॉइंट को देखिए, परीक्षा की जो है प्रथम पाली के लिए अभ्यर्थियों के प्रवेश की प्रक्रिया। अब यहाँ पे कहा जा रहा है केंद्राधीक्षक जो है प्रतिनियुक्त स्टैंडिंग जो है दंडाधिकारी सह प्रेक्षक तथा पुलिस पदाधिकारी की उपस्थिति में परीक्षा प्रारंभ होने के ढाई घंटा पूर्व से यथा यानी साढ़े साढ़े सात बजे पूर्वाह्न से लेकर उम्मीदवारों की सघन फेक्सिंग किया जाएगा। साथ ही प्रवेश प्रवेश दोबारा जो है आपका पर अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड पर छपे जो है क्यू आर कोड की स्कैनिंग करते हुए फोटो पहचान पत्र के साथ मिलान करते हुए परीक्षा केंद्र के अंदर प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। इस कार्य के लिए आयोग के जो है प्राधिकृत एजेंसी द्वारा प्रत्येक परीक्षा केंद्र पर जो है पर्याप्त जो है जनशक्ति जो है आपका क्यू आर कोड यानी बार कोड स्कैनर एकीकृत हैंड और हैंड जो है पोर्टेबल डिवाइस टैबलेट के साथ जो है उपस्थित होकर यह कार्य कार्यान्वित की जाएगी। अभ्यर्थियों के पहचान में किसी भी प्रकार का संशय होने पर यहाँ पे यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, क्योंकि जो लोग स्कॉलर बैठाएंगे तो उनके लिए थोड़ा सा समस्या यहाँ पे ही आएगा। तो अगर किन्हीं प्रकार का संशय होगा उनको फोटो के मिलान करने में तो केंद्राधीक्षक जो है प्राधिकृत व्यक्ति के संज्ञान में लाया जाएगा, जिसे जो है केंद्राधीक्षक आयोग से संपर्क कर पहचान सुनिश्चित करेंगे, करने के पश्चात ही परीक्षा में सम्मिलित जो है करने देंगे। यानी कहने का मतलब है यहाँ पे कि अगर आपका फ़ोटो मैच नहीं कर रहा है तो मैच नहीं कर रहा है तो वहाँ के जो आपका वीक्षक रहेंगे, मैं जो प्राधिकृत जो मेन रहेंगे आपका केंद्राधीक्षक यहाँ पे लिखा गया है, वो है तुरंत से आप पे अगर डाउट होगा तो वो जो है सीधा जो है जो है आयोग से संपर्क करेंगे, यानी बीपीएससी से संपर्क करेंगे, बिहार लोक सेवा आयोग से, और वहाँ से पूरा डिटेल आपका जो है भेजा जाएगा तुरंत से, क्योंकि सारा कुछ ऑनलाइन है आप जानते हैं, और तब जा कर के आपको जो है परीक्षा में बैठने की जो है अनुमति दिया जाएगा। अगर वहाँ पे अगर आपका जो है किसी भी प्रकार का मिलान या किसी भी पूछताछ में आप फर्जी पाए गए तो वहाँ से ही आप जेल का रास्ता आप आपके लिए जो खुला है। अब यहाँ पे कहा जा रहा है परीक्षा प्रारंभ होने के एक घंटा पहले अर्थात नौ बजे जो है पूर्वाह्न के बाद किसी भी परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। तो आप याद रखिए, यहाँ पे पाँचवें नंबर पॉइंट को देखिए, इंपॉर्टेंट है, साढ़े सात बजे से लेकर के नौ बजे तक आपके लिए जो है जो प्रवेश आपको करवाया जाएगा एग्जाम हॉल के अंदर, यहाँ पे देख लीजिए। उसके बाद गेट क्लोज हो जाएगा और यहाँ पे कहा जा रहा है नौ से नौ तीस के जो है वीक्षक फिर दोबारा से जो है फिक्सिंग करेंगे और दोबारा से जांच करेंगे आपको अंदर में डेढ़ घंटा बैठा करके फिर से दोबारा से। ये तो गेट पर का प्रक्रिया था, पहले जो हमने बताया वो वहाँ पे गेट पर की प्रक्रिया थी, और अभी यहाँ पे जो है जाँच होगा आपका, वो जाँच होगा अंदर में बैठा करके एक डेढ़ घंटा आपके पास समय जो रहेगा साढ़े सात से लेकर के साढ़े आठ और साढ़े नौ बजे जो है आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे परीक्षार्थियों को नौ तीस बजे पर जो है पूर्वाह्न से उत्तर उत्तर जो है पत्रक O M R answer sheet का वितरण प्रारंभ किया जाएगा, याद रखिए। और नौ पैंतालीस बजे पूर्वाह्न प्रश्न पुस्तिका का जो है टेम्पर एलिवेंट सिक्योरिटी बैग यानी टी ई एस बैग परीक्षा कक्ष में पहुंचाना सुनिश्चित किया जाएगा, यानी कि नौ पैंतालीस में। नौ पचास बजे पूर्वाह्न परीक्षा कक्ष में प्रश्न पुस्तिकाओं को जो है खोलने की प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। तत्पश्चात नौ पचपन बजे जो है पूर्वाह्न से उनका वितरण कर दस बजे से परीक्षा की घंटी बजाई जाएगी। यहाँ पे देख लीजिए, तो दस बजे परीक्षा का घंटी बजेगा। आप साढ़े सात बजे से लेकर के नौ बजे तक एग्जाम हॉल के अंदर जाइएगा और उसके बाद गेट क्लोज हो जाएगा। और उसके दरमियान क्योंकि पहले आपको घुसाया जाएगा आधा पौन घंटा, तो फिर वहाँ पे भी जांच होगा। अब यहाँ पे कहा जा रहा है पाँच मिनट पूर्व जो है केंद्राधीक्षक, ये परीक्षा समाप्ति के बाद केंद्राधीक्षक के जो है आदेशानुसार एक जो है बर बर्निंग बेल बजाकर वीक्षक यह घोषणा करेंगे कि पाँच मिनट शेष है, उम्मीदवार अपने उत्तर पत्र की में की गई प्रविष्टियाँ यथा जो है अनुक्रमांक, प्रश्न पुस्तिका, श्रृंखला, हस्ताक्षर, नाम वगैरह सारा कुछ मिला लीजिए और घंटी बारह बजे अपराह्न में बजाई जाएगी। अब यहाँ पे कहा जा रहा है छठे नंबर पर परीक्षा की द्वितीय पाली के लिए अभ्यर्थियों के प्रवेश की प्रक्रिया सेम वही है, सिर्फ आपका समय चेंज रहेगा, एक बजे से लेकर के आपका रहेगा दो तीस तक। तो याद रखिएगा एक बजे से दो तीस तक आप वहाँ पे जाएंगे, अन्यथा आपको जो है एग्जाम हॉल के अंदर यानी कि ढाई बजे के बाद आपको एग्जाम हॉल के अंदर कोई भी जो है आपको ये नहीं मिलेगा आप अगर लेट करते हैं तो। अब यहाँ पे ओ एम आर सीट की बात किया गया है तो देख लीजिए यहाँ पे भी इम्पोर्टेंट है। एक नंबर आयोग द्वारा जो है केंद्र बार उपलब्ध कराए गए उत्तर जो है ओ एम आर सीट सभी केंद्राधीक्षक दिनांक बाईस आठ दो हज़ार तेईस को अवश्य उपलब्ध कराया जाएगा, यानी कि बाईस आठ को जो है ओ एम आर सीट पहुँच जाएगा। और केंद्राधीक्षक प्रत्येक परीक्षा कक्ष हॉल की संख्या के अनुसार उत्तर पत्रक का जो है विखंडीकरण कर एक दिन पूर्व अवश्य कर लेंगे, जिस जिससे कि परीक्षा दिवस में को इसका वितरण प्रथम पाली में नौ तीस बजे पूर्वाह्न एवं द्वितीय पाली में तीन बजे तक अपराह्न से सुनिश्चित किया जा सके। अब देख लीजिए जो है किस तरह से आपका ओ एम आर, तो यहाँ पे जो है आपका रहेगा ए बी सी डी में फर्स्ट पाली में याद रखिएगा आपका जो है ओ एम आर सीट रहेगा, क्वेश्चन रहेगा, दोनों रहेगा ए बी सी डी में क्वेश्चन जो रहेगा आपका, और आपका जो है सेकंड पाली में रहेगा आपका ई एफ जी एच में। तो याद रखिए ये दो चीज़ है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं और ये पच्चीस तारीख को भी होगा, सेम वही रहेगा। आगे बढ़ते हैं अगला, आगे जो भी दिया गया है आपको यहाँ पे देखिए जो मेन मेन पॉइंट है, क्योंकि बहुत बड़ा ये, ये जो है लिंक जो है इसमें मेंशन किया गया है, निकाला गया है। अब यहाँ मार्कर वाइट बोर्ड जो है फ्लेशर को परीक्षा कक्ष में ले जाना वर्जित है, यानी कि मार्कर वगैरह जो है आपको और जो वाइटनर वगैरह है वो सब आपको इरेजर किसी भी प्रकार का नहीं ले जाना है। यहाँ पे साफ साफ जो है मेंशन किया गया है। वैसे तो आपको एडमिट कार्ड पे भी जो है चीज़ मेंशन किया गया होगा, लेकिन वहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में मेंशन किया होगा। यहाँ पे जो है आगे बढ़ते हैं, जो है प्रश्न पुस्तिका, तो यहाँ पे प्रश्न पुस्तिका के बारे में लिखा गया है, इसको आप देख लीजिएगा। बाकी सब वही है जो पहले जारी किया गया था, उसको भरना है, किस तरह से भरना है, सारा कुछ यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। जो मेन मेन पॉइंट है, ये नोडल पदाधिकारी के बारे में लिखा गया है, दंडाधिकारी के बारे में, जोनल दंडाधिकारी, जिला दंडाधिकारी सह जो है संयोजक द्वारा वरीय सहकर्ता पर ये सारा कुछ जो है लिखा गया है। ये उनके लिए है परीक्षा जो आपको आयोजन करवाएंगे, जो है जिस स्कूल में आपका जो है जाएगा वहाँ पे। यहाँ पे श्रुति लेख की मांग करने वाले दिव्यांग अभ्यर्थियों की सूची से उपलब्ध कराई गई। अब उनके बारे में लिखा गया है कि मोबाइल परीक्षा केंद्र में मोबाइल संचालन, परीक्षा संचालन बीच को या केंद्र को भी किसी भी परिस्थिति में परीक्षा कक्ष में मोबाइल ले जाने की अनुमति नहीं होगी। यानी इम्पोर्टेंट है उनके लिए भी कि उनको भी मोबाइल लेकर के नहीं जाना है, केंद्राधीक्षक हों, शिक्षक हों, जो भी हो, नियंत्रक हों, सारे लोगों को, उन लोगों को जो है मोबाइल लेकर के नहीं जाना है। अब यहाँ पे कदाचार के बारे में लिखा गया है, बिहार परीक्षा संचालन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी बिहार लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं पर लागू है। यदि कोई उम्मीदवार इस अधिनियम के किसी भी उपबंध का उल्लंघन करते हुए पाया जाता है तो नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। अब कार्रवाई जो है आपको कोई उम्मीदवार न तो किसी दूसरे उम्मीदवार की सहायता से नकल करेगा, नहीं है किसी को जो है अपनी कॉपी नोटबुक से नकल करने देगा, नहीं जो है आपका नहीं कोई चीट देगा, नहीं कोई देने का प्रयास करेगा। ये सारा कुछ लिखा गया है। यहाँ पे दूसरे से सहायता लेने की अनुमति नहीं है, ऐसा प्रयास करने के लिए भी उसे दंडित किया जाएगा। तो ये थोड़ा सा नॉर्मल जो है आपको दंडित किया जाएगा। लेकिन आगे जो देखिए लिखा गया है पन्ना जो है पर पुषधारण किसी अन्य व्यक्ति को अपने स्थान पर बैठाना, स्वयं फर्जी नाम से अथवा किसी अन्य अभ्यर्थी के स्थान पर परीक्षा देना दंडनीय अपराध है। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है, ऐसे सभी फर्जी अभ्यर्थियों को स्थानीय थाना में जो है स्टैंडिंग जोनल जो है दंडाधिकारी की सहायता से जो है सुपुर्द करते हुए उन्हें उनके विरुद्ध जो है आपराधिक धाराओं के कांड दर्ज कराए जाएंगे। तो याद रखिएगा, जो दूसरे के नाम पर बैठेंगे उनको तो तुरंत वहाँ से, हम पहले ही आपको बताएं, थाना में ले जा करके तुरंत एफआईआर होगा और उन, उनको जो है आपराधिक मामला दर्ज होगा। इसमें ध्यान रखिएगा, लिखा है बीपीएससी के जो है आपका पहले से जो है धारा बना हुआ है। परीक्षा केंद्र पर जहां परीक्षा होनी है में मोबाइल फ़ोन, कैलकुलेटर इस तरह के अगर आप जो कोई भी गैजेट लेकर के जाते हैं, कजा जो है कदाचार करते हुए पाए जाने की स्थिति में इस परीक्षा सहित आगामी पाँच वर्षों के लिए आयोग की परीक्षा में भाग लेने से वंचित किया जाएगा तथा परीक्षा से संबंधित भ्रामक एवं जो है सनसनीखेज अफवाह फैलाने की स्थिति में तीन वर्षों के लिए आयोग की परीक्षाओं से वंचित किया जाएगा। पाँच वर्षों के लिए जो है आयोग की परीक्षाओं से जो है वंचित कर दिया जाएगा और तीन वर्ष के लिए भी जो है आपका, तो पाँच तीन आठ, टोटल आठ वर्ष का जो है आपको सज़ा मिल सकता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे उसको आप देख लीजिएगा ध्यान से। अब यहाँ पे कहा कहा जा रहा है कदाचार पूर्ण रोकने के लिए जो है की जाने वाली व्यवस्था, आप क्या कुछ व्यवस्था है उसको भी आप देख ही लीजिए। यहाँ पे आयोग अभ्यर्थियों को पहचान की पुष्टि करने के लिए परीक्षा केंद्र के विभिन्न गतिविधियों की निगरानी के लिए प्रत्येक केंद्र में जो है निम्नलिखित व्यवस्था कर रहा है। तो क्या कुछ व्यवस्था है? परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थी के ई एडमिट कार्ड पर छपे जो है क्यू आर कोड की स्कैनिंग जो है पोर्टेबल जो है डिवाइस टैबलेट से की जाएगी तथा डिवाइस में पूर्व से जो है स्टोरेड अभ्यर्थी के डाटा से सत्यापन होने का होने तथा फोटो एवं पहचान पत्र से मिलान करने के पश्चात पहचान सुनिश्चित कर होने पर प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। इस कार्य के लिए जो है आयोग द्वारा प्राधिकृत एजेंसी द्वारा प्रत्येक परीक्षा केंद्र पर जो है पर्याप्त जो है क्यू आर स्कैनर जो भी है सब कुछ है, वहाँ पे ढाई घंटा पूर्व उपस्थित होकर प्रवेश द्वारा कार्रवाई की जाएगी। आपको और यहाँ पे यह प्रक्रिया वास्तविक समय रियल टाइम उपस्थिति निगरानी प्रणाली के माध्यम से किया जाना है, जिसके लिए एजेंसी द्वारा इंटरनेट की व्यवस्था की जाएगी। आगे है, संपूर्ण स्कैनिंग प्रक्रिया प्रारंभ परीक्षा प्रारंभ होने से एक घंटा पूर्व पूरी जो है किया जाना है। स्कैनिंग के दौरान किसी भी प्रकार की भिन्नता त्रुटि उत्पन्न होने पर वैसे अभ्यर्थी को केंद्राधीक्षक या केंद्राधीक्षक द्वारा प्राधिकृत व्यक्ति या जो है उपस्थिति पुलिस पदाधिकारी दंडाधिकारी को अविलंब संज्ञान में देना है और यह सुनिश्चित करना होगा कि सभी जो है उपकरण क्रियाशील हो एवं प्रत्येक परीक्षा केंद्र में शामिल होने वाले प्रत्येक उम्मीदवार ई एडमिट कार्ड के के स्कैन किया गया। परीक्षा केंद्र में एक दिन में दो जो है दो या दो से अधिक पालियों में परीक्षा आयोजित होने पर सभी पालियों में अलग अलग गतिविधियां संचालित की जानी है। तो अलग अलग गतिविधियां, आपका बायोमेट्रिक जो है ऑथेंटिकेशन होगा, यानी कि डिजिटल जो है फिंगरप्रिंट और कैप्चर लिया जाएगा और जो है फेशियल आपको फेशियल मतलब फेस का जो है फ़ोटो लिया जाएगा यहाँ पे। तो साफ साफ है, आपका फिंगर भी लगेगा, फ़ोटो भी लिया जाएगा, सारा कुछ जो पहले भी आप दिए होंगे तो आपको पता, लेकिन ये कॉमन चीज़ है। और यहाँ पे जो सारा कुछ लिखा गया है जो आपका आधार से मिलाया जाएगा, और अगर वो नहीं होता है यहाँ पे जैसे कि आपका जो है अंगूठा लिया जाएगा, सॉरी आधार से नहीं मिलाया नहीं जाएगा आपको अंगूठा, क्योंकि कुछ लोग जो है पैन कार्ड लगाए हुए हैं तो वो कैसे मिलाएं। तो यहाँ पे सिर्फ आपको जो है अंगूठा लेकर के और फ़ोटो लेकर के और, और छोड़ दिया जाएगा, बस इतना काम किया जाएगा। उसको बाद में जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम अब सीसीटीवी जो है सर्वाइलेंस भी रहेगा, आप कुछ बोलिएगा वहाँ पे तो लाइव चलता रहता है, आपको पता है सारा कुछ है। अब यहाँ मोबाइल में जो है जैमर की व्यवस्था है, जैमर जो आप लगातार जानते हैं जैमर भी रहता है, तो वो उस पर हम चर्चा कर चुके हैं। अब मेन यहाँ पे परीक्षा के यहाँ बात किया गया है, परीक्षा समाप्ति के पश्चात जोनल दंडाधिकारी द्वारा प्रत्येक परीक्षा केंद्र से प्राप्त की जाने वाली जो है सामग्री निम्नांकित। यहाँ पे कहा जा रहा है पैकेट एक में महत्वपूर्ण जो है व्यवहृत उत्तर पत्रकांक यानी यूज मार्कशीट का जो है पैकिंग हॉल कक्ष के जो है प्रतिनियुक्ति वीक्षक द्वारा सेल्फ अटेस्टेड यानी कि करने के बाद बैग में किया जाएगा। आपका एलडीपी बैग पर जो है अंकित स्टिकर पर जो है पूर्ण विवरणी वीक्षक द्वारा भरा जाएगा एवं हस्तांतरित किया जाएगा। सारा कुछ यहाँ पे ग्यारह को यहाँ पर पत्र ऊपर ग्यारह को सही ढंग से भरकर चिपकाया जाएगा। सारा कुछ यहाँ पे सील बंद किए जाने की पूरी प्रक्रिया की जो है वीडियोग्राफी की जाएगी। इसकी जो है सीडी केंद्र अधीक्षक आयोग को दिनांक तीस आठ को के जो है पूर्वाह्न ग्यारह बजे तक आयोग के कार्यालय में भेजना सुनिश्चित करेगा। यानी कि सारा कुछ जो वीडियो फुटेज रहेगा वो कार्यालय में चला जाएगा हर वो सेंटर से। अब यहाँ पे सारा कुछ मेंशन किया गया है, आगे देखते हैं। अब यहाँ पे जो है ये टेलीफोन नंबर सचिव का बना है, आपको अगर किसी भी प्रकार का समस्या हो तो संयुक्त सारा कुछ है, लेकिन आपको आपके लिए नहीं है।
आपको क्या करना है इन पे कॉल करके पूछताछ शाखा के लिए है, पूछताछ यहाँ पे आप कर सकते हैं अगर कोई समस्या है तो ये नीचे वाला पे। बाकी तो है वो वीक्षक के लिए है, जो लोग आप जो वहाँ पे रहेंगे, मौजूद रहेंगे, एग्ज़ाम आपको कंडक्ट करवाएंगे उनके लिए है। आगे है यहाँ पे जो है केंद्र शिक्षक सहायक इन उनके लिए जो है सारा कुछ निर्देश दिया गया है। परीक्षा केंद्र में मोबाइल संचालन के बारे में दिया गया है और मध्याह्न तक द्वितीय पाली इतना बजे से इतना बजे तक बैठने की व्यवस्था के बारे में पहले चर्चा हम कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे क्या दिया गया है, परीक्षार्थियों का प्रवेश जो है ये, ये सारा कुछ जो है हो चुका है। अब यहाँ पे जो देखिए क्या कहा जा रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे क्या लिखा गया है, किसी भी परीक्षार्थी को जो है परीक्षा कक्ष में मोबाइल फ़ोन यानी कि पेन, ये गैजेट, इलेक्ट्रॉनिक पेन, पेपर जो है, बेस्ट वॉच, सामान इत्यादि जैसी जो है आपका यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉनिक सामग्री तथा जो है वाइटनर जो है यह सब चीज़ें जो है ले जाने की अनुमति नहीं है। ऊपर में भी लिखा गया था परीक्षार्थी e admit card, photo, ID card या नीला काला बॉल पेन एवं फोटो के अतिरिक्त तो कोई भी सामग्री परीक्षा केंद्र के अंदर नहीं ले जाएंगे। तो सिंपल बात है, ये चीज़ आप नहीं ले जाए, ये चीज़ ले जाइएगा, इसके अलावा कुछ नहीं। यानी कि आपके पास दो एडमिट कार्ड होना चाहिए, एक आपका जो है पेन रहना चाहिए और एक आधार कार्ड या चाहे जो भी जो आईडी दिए होंगे आप फॉर्म फिल करते वक्त वो ले जाना है, और ये आप काला पेन या जो भी, और एक जो है फ़ोटो लेकर के जाना है। तो फ़ोटो आप दो ले लीजिएगा, क्योंकि जिस सेंटर पे जिस ज़िला में जाइएगा वहाँ पे आपको दो दिन एग्ज़ाम देना है, तो दो फ़ोटो की आवश्यकता पड़ेगा। तो दो फ़ोटो भैया याद रखिएगा, दो फ़ोटो लेकर के जाना है, और दो, ए, दो एडमिट कार्ड पहले दिन के लिए और दो एडमिट कार्ड जो है दूसरे के दिन के लिए, तो याद रखिएगा ये चीज़। और बाकी जो है पेन लेकर के जाना है। परीक्षा की प्रथम पाली के लिए अभ्यर्थियों के प्रवेश की प्रक्रिया, तो प्रवेश की प्रक्रिया पहले भी हम लोग देख चुके हैं, वही चीज़ यहाँ पे मेंशन किया गया है। सारा कुछ टेस्ट किया जाएगा, उसके बाद सारा कुछ यहाँ पे दिया गया है। उत्तर पत्र का ये सारा कुछ दोबारा से है, यहाँ पे शो हो रहा है। तो ये है आपका परीक्षा कक्ष में सारा कुछ यहाँ पे जो है ये बहुत एक सौ सैंतालीस पेज तक इसको किया गया है, बार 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 कदाचार कदाचार। इसको बारे में और कहीं पे कुछ लिखा है तो वो भी देख लीजिए। चलिए, लगता है एक ही चीज़ को जो है ना बार बार इसको ये कर दिया गया है। परीक्षा जो है देख लीजिए, यहाँ पे परीक्षा कक्ष में जो है टेम्पर एलिवेंट सिक्रेटरी बैग को खोला जाना है। तो परीक्षक जो है जो है केंद्राधीक्षक द्वारा प्रत्येक परीक्षा कक्ष को जो है पर्याप्त संख्या उपलब्ध कराने में इस बैग को जो है आपको अभ्यर्थी के समक्ष प्रथम पला मतलब अभ्यर्थी के सामने जो है नौ पचास बजे पूर्वाह्न द्वितीय पाली में आपको साढ़े तीन बज कर के बीस मिनट में जो है इसको जो है खोलकर बारह के गुण को में उपलब्ध कराना है, यानी जो है क्वेश्चन बुकलेट का विवरण ग्यारह पचपन से है फर्स्ट पाली में, इस तरह से तो बारह के ये करके करवानी है। बाकी सारा कुछ जो दिया गया है वही है लगभग, तो यहाँ पे और तो ज़्यादा कुछ नहीं। अब यहाँ पे जो है सेंटर दिया गया है नीचे में, तो सेंटर देख लीजिए आपके जो एडमिट कार्ड पे जो है आपका, यहाँ पे आते हैं एक पृष्ठ सिर्फ देखते हैं। हाँ ये हो गया हो गया हो गया। देखिए परीक्षार्थी की निगरानी के सूची के बारे में भी लिखा गया है, तो इसको भी आप देखेंगे। अब यहाँ पे जो लिखा गया है आपको देख लीजिए, यह है सेंटर, यह है आपका सेंटर जो है प्रविष्ट का जो है डेट ऑफ एग्जाम चौबीस आठ दो हज़ार इक्कीस के फर्स्ट जो है सिटिंग का जो है लिस्ट जो ऑफ अलाउडेड एग्जामिनेशन सेंटर। अब अलाउटेड जो है पाँच सौ चालीस यहाँ पे दिया गया है, पाँच सौ चालीस ले जो है अभ्यर्थी इस सेंटर पे रहेंगे वेस्ट चंपारण में। यह है स्कूल का आपका नाम, सेंटर का नाम है। और यहाँ पे जो है आपको चौरासी चौवन अड़तीस जो है एक कोड दिख रहा है सीरियल नंबर वन में, तो ये आप मिलाइएगा, अगर कोड आपके एडमिट कार्ड पे अगर दिया होगा तो वहाँ से आपको मिलान कर लेना है। बाकी आप सभी ज़िलों को यहाँ पे देख सकते हैं, तो सारा ज़िला का दिया हुआ है। तो धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा होगा तो फीडबैक अवश्य दीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया है, लेकिन क्या कीजिएगा, देखना तो पड़ेगा क्योंकि एग्जाम देने जाना है, तो उससे पहले आपको ये सारा कुछ देख लेना है। धन्यवाद।